हेलो एब्रीवन मैं मितुन सिंग स्वागत करता हूँ आप सभी का आसा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे तो चलिए आज हम लोग जो है सिर्फ और सिर्फ अगस्त के जो important current affairs हैं उसे ही discuss करने वाले हैं तो चलिए आज की class को start करते हैं और ये current affairs बहुत important है आपके exam के point of view से तो please सारे current affairs को ध्यान से देख लें question number one क्या पूछा क्या है हाल में ही प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी को किस देश के नागरिक सम्मान देखिए हाल में ही आप अगस्त में समझना इसे grand cross of the order के honor से सम्मानित किया गया तो देखिए मैं आपको एक hint दे देता हूँ एक और राष्टर है जो की है France जिसने जो है France के सबसे बड़े सम्मान से प्रधान मंतरी मोदी जी को सम्मान दिया है the grand cross of order of honor से जो सम्मानित देने वाला है वो है Greece टेकनिक याद करने का grand cross जो है Greece जी जी लेटर से आप इसे connect कर सकते हो पहली बात दूसरी बात Greece की ये सबसे highest award नहीं है यानि कि जैसे भारत में भारत रतन सबसे बड़ा सम्मान है Greece में ये second based है यानि कि दूसरे नमर का ये पुरुषकार है याद रखेगा इसका answer क्या हो जाएगा option number A अब प्रधान मंतरी नेरेंद्र मोदी को ये समान क्यों दिया गया है देखिए बोलने को तो ये है कि परियावरन सनरक्षन के लिए मोदी जी के योगदान को देखते वे ये समान दिया गया है किसके लिए परियावरन सनरक्षन के लिए लेकिन reality क्या है देखिए दो country ना आपस में एक दूसरे के साथ मितरता करने के लिए business strategy को बढ़ाने के लिए यानि कि एक दूसरे से क्या करें समान खरीद बेश सकें इसके लिए जो है एक दूसरे को सम्मानित भी किया जाता है परदान मंतरी जब नेमन मोहन सिंग थे या फिर उनसे पले अडल विहारी बाचपई या फिर वाइस बरसा राजचीव गांधी की बात करो इंद्रा गांधी की तो ये सब प्रक्रिया जियो पॉलिटिक्स के थात होती है फिलाल इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा option number 1 Greece के साथ आपको आगे बढ़ना था अब हम लोग आगे बढ़ेंगे next question की हो उससे पहले आप नरेंद्र मोदी और Greece के President को देख सकते हो अगले सवाल के और में लोग बढ़ते है Smart India यानि कि India Smart City पुरुषकार 2022 में Best National Smart City का आवाट किस सहर को दिया गया है तो देखिए अगर मैं State की बात करूँ यहां तो City आपसे पूछ लिया गया है अगर मैं State की बात करूँ तो State जो है वो कौन सा है मध्यपरदेश MP ठीक है Swart में MP बोलते हैं MP को सबसे जो Advanced है National Smart जो है State चुना गया है अगर City की बात करूँ तो City में क्या जाएगा Indoor इसका सही जबाब होगा दूसरे नमर पे कौन है तो सूरत जो है अच्छा सहर किसे चुना गया है चंडीगड को याद रखे का चंडीगड बहुत ही छोटा सहर है और यहां से इंदौर की जो एक ड्रॉन इमेज है वो आपके सामने आपको दिख रही होगी अगला सवाल देखे क्या है राष्ट्रिय अंतरिक्च दिवस किस दिन को मनाया जाता है राष्ट्रिय अंतरिक्च दिवस किस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है तो देखे 23 अगस्त को चंडरियान 3 लेंड किया था कहां पे मून पे और इसलिए 23 अगस्त को हम लोग राष्ट ये अंत्रिक्ष दिवस मनाते हैं चंदरियान थिरी के जो सफलता पुर्बग जो उसको जिस order के लिए I mean जिस mission के लिए भेजा गया था वो हम लोगोंने soft landing soft landing यानि कि धीर धीरे जो है हम लोग वहाँ पे उतरे हैं यानि कि हरवड़ाहाट में गिर गए पिछले बार हम लोगों का जो चंदरियान दो mission था वो फेल हो गया था तो हम लोगोंने हिमत नहीं आ रहे और तीसरे में हम लोगोंने successfully soft landing कर लिया है और भारत जो है IT company Infosys Infosys बहुत बड़ी company है Infosys ने अपना global brand ambassador यानि कि पूरे world के लिए किसे brand ambassador चुना है तो देखिए ऐसे ही खिलाड़ी को चुना जाता है जिसको सभी देशों में जो है नहीं आपको दिखेगा लेकिन tennis जो है tennis जो है हर देश में खिला जाता है हर देश के लोग जो है इसे जानते हैं और इसका आंसर भी होगा राफेल नडाल जो की tennis player है और याद रखिए इनको तीन सालों के लिए जो है अगले तीन सालों के लिए ब्राइंड मिजडर चुना गया है और यह कहां के खिलाड़ी है स्पेन के खिलाड़ी है और 22 grand slam जो है इनोंने अपने नाम किया है तो यह बहुत important है इसे याद कर लेना यहां से आप राफेल नडाल की फोटो भी देख पाओगे अगले सवाल की और में लोग बढ़ेंगे world athlete championship 2023 में gold जीतने वाले पहले भारतिये कौन बने है देखिए athletic championship में निरचोपड़ा को यहाँ पे silver मिला था क्या मिला था silver फीक है यह भी याद रख लिना है 2022 के लिए silver लेकिन बोल देना हिम्मत नहीं हार नहीं है और इन्होंने gold medal जीत लिया है 2023 के लिए और यहां से निरचोपड़ा की फोटो देख सकते हो आँखों को स्कून देने वाले यह तस्वीर है आगे बढ़ेंगे अब देखिए अगला सवाल क्या है बगवाल मेले या फिर देविधु धुरा मेले का संबंध किस राज से है तो देखिए इसका जो संबंध है वो कहां से है यहां से देख लो यह जो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उत्र फेकते हैं और यहां पे देखो यह जो स्ट्रेचर है ना इससे बचने की भी कोसिस करते हैं अब बोलोगे यह कौन सा खेल हो गया यह तो इसमें किसी का सर फट सकता है लेकिन ठीक है यह जो है ट्रडिशनल है और इसे लोग खेलते हैं यहां से आप फोटो बगारा भी देख पाओगे आगे बढ़ेंगे अगले सवाल की और भारतिये महिला फीफा फुटवाल 2023 का जो वर्ल्ड कप है वो किसने जीता है स्वरी भारतिये नहीं मैंने मिस्टेक कर दिया फीफा फुटवाल जो है वो महिलाओं के लिए फिमेल के लिए जो हुआ था वर्ल्ड कप उसको किसने जीता था तो देखिए यह हो जाएका अंसर अस्पैन यह क्या उनसर हो जाएका इस्पैन अस्पैन ने किसे हरा कर जीता है तो इंगलेंड जो है सेकेंड नमर पे रहे थी और यह परतियोगिता पे जो थर्ड नमर पे रहा था अस्ट्रेलिया कौन थर्ड नमर पे रह था और Australia नहीं इसे क्या किया था होस्ट भी किया था याद रखेगा Australia कौन सी कंट्री है होस्टिंग कंट्री भी है क्लियर होगी बाते यहां से आप Spain के जो खिलाडी है वगेरा उनकी जो cheerful जो पिक्षर है वो आपके सामने दिख रही होगी ठीक है चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग next question की ओर चंद्रमा के दक्षनी दुरूप पर उतरने वाला पहला देश कौन सा है अगर आपने मेरे बातों को ध्यान से सुना होगा तो आपको answer मिल चुका होगा और वो answer क्या है वह answer है दक्षनी दुरूप पर पहुचने वाला पहला देश है भारत, इंडिया हमारा आपका प्यारा भारत इंडिया जो है सबसे पहले पहुचने वाला है और याद रखेगा इसी दिन किस दिन 23 अगस्त को हम लोग यहां पे soft landing किये थे और इसी दिन जो है राष्ट्विय अंतरिक्ष दिवस के रुप में हम लोग celebrate भी इसे करते हैं बहुत अच्छी बात है और इंडिया जो है moon पे उतरने वाला चौथा कंट्री लेकिन south pole पे उतरने वाला पहला कंट्री है और हम लोगों ने इतिहास रच दिया है कुछ questions जो है इससे related पूछे जा सकते हैं तो देखिए rover का नाम क्या था ये आपसे पूछा जा सकता है तो देखिए rover का नाम क्या था आपको पता ही है परग्यान lander का नाम क्या था विक्रम lander का नाम क्या था विक्रम मैं लिख देता हूँ लेंडर विक्रम था और रोबर क्या था हम लोगों का प्रग्यान था तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना है चलिए आगे बढ़ते हैं यहां से आप जो है चंदरियान की फोटोस भी देख सकते हो देखे मून लेंडिंग की बात करो तो सोवियत यूनियन यानि की सब साउथ अफरिका में इसका सही आँसर क्या हो जाएगा साउथ अफरिका में साउथ अफरिका ने इसमें होस्ट किया था ब्लादेमिर पुतिन को यहां पे आना था लेकिन वो यहां पे नहीं पहुंचे ब्लादेमिर पुतिन यहां पहुंचे उन्होंने का कि हम यहां पे न इंडिया, सीफोर, चाइना, ऐस यानि कि साउथ अफरीका भी इसमें एड हो चुका है, और भी कुछ कंट्रीज जो है एक जनवरी 2024 को एड हुए हैं, मैंने वो करेंट फेर्स जनवरी का भी करा रखा है, तो उसे जाकर आप देखोगे तो आपको चीज है, समझ में आएगी यहां से आप जाए पांचो देशों के रास्टी आधक्ष को देखोगे, लेकिन यहां पे देखो, कुतिन के जगा पे, जो रच्छा मंतरी, विदेश मंतरी हैं, वो यहां पे आपको दिखेंगे, दूद गाडू, यानि कि बटर फेस्टिबल का आयोजन किस राज में किया जाता है, तो देखिए, सबसे ज़्यादा जो है, यह फेस्टिबल को सेलिब्रेट के जाता है, वो है उत्राखंड, उत्राखंड में आपको यह फेस्टिबल देखने को मिलेगा, लोग दूद देही लेकर बहुत दूर दूर तक जाते हैं, इसके बाद वो जो है, जंगल म चलिए आगे बढ़ेंगे, अगला कोश्चन देखो क्या है, 46 बिस्व अंडर 20 कुस्ति चेंपियनसिप 2023 में भारतिये पहलवानों ने कुल कितने पदक जीते हैं, किसकी बात हो रही है, यह भी याद रखना है, बिस्व अंडर 20 कुस्ति चेंपियनसिप की बात हो रही है, और अगर मैं ब्राउंज मेडल यानि की कासी पदक की बात करो, तो भारत ने साथ जीते हैं, यह जो 14 मेडल्स है, मैंने आपको उसकी टैली बता दी, पहली बात, दूसरी बात, अगला सवाल क्या पुछा गया है, यह तो हो गई आसान सी बात, अब यह भी पुछा जा सकता अंत्रेप्नोशिप, अंत्रेप्नोशिप चैलेंज जो है, यह किस ने जीता है, किस व्यक्ति ने से जीत लिया है, नाम है नित्रा लोगी, कौन सा नाम है, नित्रा लोगी, सिधा सिधा है, यह बिलकुल यहां से आप इसकी फोटो भी देख सकते हो, यह अर्माचल प्रदे में उलेखनी ये कारे करने के लिए इसे दिया जाता है और राज चेट्री को जो है ये पुरुषकार दिया गया है अगला सवाल देखिए नमो 108 ये जो species है प्लांट की एक परजाती है ये जो है आपको बताना है कि वो कौन से फूल का परजाती है कमल गेंदा गुला या सुर जाती है यहां से आप फोटो देख पाओगे ये देखिए ये फोटो में देखिए आपको ये जो कमल है ना इसमें total 108 पंखुडिया है इसलिए इंपोर्टेंट हो जाता है इसमें कितनी पंखुडिया है 108 ये मार्च में उगता है जबकि ये दिसंबर में ये जो है ये उग option number B में है किसे हराया है तो देखिए इन्होंने जीता है लेकिन हराया किसे है यह भी important सवाल बन जाता है याद रखेगा यहां से जो है यह question का जवाब आप नीचे comment करके बताओगे पहली बात दूसरी बात यह जो है मेसी इसी टीम के खिलाड़ी है यह भी सवाल आपसे आस्ट्रेलिया वो country कौन है आस्ट्रेलिया अब देखिए यह जो माला बार यूद अभ्यास होता है यह quad country चार अलग अलग country को मिला कर quad बोला जाता है quad lateral आपने पढ़ा होगा quad lateral यानि की 4 तो देखिए quad country में कौन कौन है सबसे पहले आपको देखिए याद रखना है इंड यह ocean है उस पे कबजा करने की कोशिश कर रहा है अलग अलग तरीके से उसे रोकने के लिए यह किया जा रहा है आगे देखिए हाल मेही चर्चा में रहा है हैलरी तुफान एक्चली यह 84 बरसों के बाद आया था this is very important for that और कहां पे आया था तो उत्री अमेरिका के question का answer मैंने कर दिया यहां से जो है हलरी के जो प्रभाब को आप देख सकते हूँ अगला सवाल देखे क्या है चर्चा में रहा इंद्रा गांधी Memorial Tulip Garden कि सराज में इस्थित है किसकी बात हो रही है इंद्रा गांधी Memorial Tulip Garden की और याद रखेगा यह Asia का सबसे बड़ा पार्क ह कहां पर है तो याद रखेगा इंद्रा गांधी Memorial Tulip Garden है पूछा गया कहां पर यह इस्थित है तो जम्मु एंड कास्मिर में यह आपको देखने को मिलेगा answer A आपका हो जाएगा और यहां से आप इसकी फोटो भी देख पाओगे अगला सवाल देखे क्या है चेस वर्ड किसने जीता है बड़ा ही आसान सा सवाल है आर प्रागन नंदा ने जीता है याद रखेगा इनकी बहन है आरवे साली उन्होंने उनको हाल में ही जो है अरजुन एवार्ड दिया गया है तो याद रख लिजेगा इनकी बहन अरजुन एवार्ड से सम्मानित हो चुकी है आपको बताना है कि ये तमिल नाडू से संबंधित हैं, ये भी important सवाल है, आगे बढ़ते हैं, यहां से आप इनकी फोटो भी देख सकते हो, अब अगला सवाल देखिए क्या है, चर्चा में रही छडी मुभारत का संबंध भारत की किस यात्रा से, तो देखिए भारत में जो सिभ भगवान की इसमें सकतिया है, छडी की फोटो आप देख लो, ताकि आप चीजों को समझ पाओ, और जो बाबा बरफानी में ये छडी पूजा की जाती है यहाँ पे, चलिए आगे बढ़ेंगे, और यहां से आप फोटो बगएर भी देख सकते हो, अगला सवाल देख नेशनल आइकन, बोट परसेंटाइल को जो है बढ़ाने के लिए ऐसा किया जाता है, थाइलेंड का, एक्चुलि कुछ और चीज़ें मैं आपके साथ डिसकस करना चाहूंगा, यहाँ पे देखो, भारतिय निरवाचन आयो की बात की गई है, यहाँ पे, याद रखिएगा इसकी अस्थापना जो है 25 जनवरी को की गई है, और 25 जनवरी 1950 को, कब 25 जनवरी 1950 को और 25 जनवरी को जो है रास्टी मत दाता दिवस भी मनाया जाता है, तो दोनों चीज़ों को आप याद रख लोगे, थाइलेंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे न्यूक्त किय तो देखिए, स्रेथा थाविशन को जो है यहाँ पर नया प्रधानमंत्री चुना गया, और याद रखी यह थाइलेंड के मात्र 3rd PM है, इसे पहले 2 PM हो चुके हैं, और जो 2nd last थे, उनको करप्सन के वज़े से हटा दिया गया था, अगला सवाल देखिए क्या है, जोर की फोटो आप देख सकते हो, अगला सवाल है, 111 एसियन जूनियर विशू चेंपियनसिप में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं, तो कुल कितने पदक भारत ने जीते हैं यहाँ पे, 9 पदक जीते हैं, और इसकी सुरुवात कब से की गई थी यह जूनियर विशू इसकी सुरुवात की गई थी, ठीक है, थोड़ा सा डाउट था, किलियर कर लिया, आगे बढ़ते हैं, NGT का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है, राष्टिय हरित नियाधी करत, देखिए NGT में जो है, कुछ अगर कोई केस बगएरा आता है, तो उसे जल्द से जल्द ख पुछा गया है, हेड़क्ष कहा है, इसकी सुरुवात कब हुई, नया अध्यक्ष किसे चुना गया, ये सवाल है, तो देखिए, इसका सीधा सीधा जवाब हो जाएगा, option number A, नियाय मुर्ती प्रकास स्रिवास्तप को जो है, इसका अध्यक्ष चुना गया है, अगला सवा हाल ही में, प्रसिध स्याइंखिकी विद्ध सी आर, राव का निधन हो गया है, उन्हें स्याइंखिकी का international award जो है, मिला हुआ है, वो कौन से साल में इनको सम्मानित किया गया था, तो देखिए, इसका सीधा जगा 2023 में इस award से इनको सम्मानित किया गया था, यहां से आप इ अलेशिया को हरा कर, कहां पे हुआ है, चेन्नई में हुआ है, यह भी आपको याद रखना है, चेन्नई में यह हुआ है, याद रख लेना इस बात को, चेन्नई में हुआ है, और भारतिय होकी टीम के जो पूरुस टीम के कैप्टन है, उनका नाम है हर्मन प्रीत कॉर, स्री भारते टीम को देख सकते हो, अगला सवाल है, सततरवा जो स्वतनतता संगराम का थीम क्या था, ये आपको बताने, तो देखिए, नेशनल फर्स्ट, नेशनल फर्स्ट, आलवेज फर्स्ट, यानि कि देश हमेशा आगे रहेगा, और जो सततरवा जो हम लोगों ने दिवस मना या इसमें क्या किया गया था तो, इसमें देखिए, हम लोगों के द्वारा जो है, हर घर तिरंगा, अ क्या रखा गया है, इसे क्वेशन एक पूछे गए, बीपेसी के, जो टीचर वाले एकजाम थे, इसमें ये सवाल को देखने को मिलेगा, और इसे कहां स्थापित किया गया है तो याद रखेगा L1 में इसे अस्थापित किया गया है वहीं से इसका नाम आदित L1 भी पड़ा है यहां से आप इसकी फोटो भी देख पाओगे और देखे यहां यह जो है यह आपको L1 में यहां पर अर्थ है यह यहां पर इसे इस्टैबलिस किया जाएगा आगे बढ़ेंगे प्रो पंजा लिग का पहला सेजन किस न जीता है कोची केडी ने जीता है हराया किसे है किरक हैदराबाद को हराया है यह बहुत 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 ज़ादा इंपोर्टेंट सवाल है प्लीज इसे याद कर ले, एक्जाम में आपको कहने कहीं ये देखने को मिलेगा ही मिलेगा, आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल की और, यहां से आप पोटो भी देख पाओगे, ICC के दोरा देखिए ये question invalid है, क्योंकि जब एक्जाम आपका हो रहागा, एक दो महने पहले के ज अगला सवाल देखिए क्या है, हाल में ही कांडल कुड़ा, अलाहा का निधन हो गया, वो किस वर्स से इनको पदमसरी का सम्मान इनको दिया गया था, तो देखिए, 2021 में इनको पदमशरी के सम्मान से सम्मानित किया गया था, इनके बारे में जान लिए, यह important personality क्यों है, दे लिख रखा है तो ये question यहां से पूछा जा सकता है भारतिय जीवन बिमानिगम LIC का प्रवंद निदेसक किसे नियूक्त किया गया है ये बड़ा अच्छा सवाल है तो देखे ये जो है दोराईजी स्वामी और दोराईजी स्वामी को यहां पे LIC का प्रवंद निदेसक चुना गया है और याद रखेगा ये अगस्त 2026 तक इस पद पे काबीच रहेंगे दो बाते हो गई तीसरी बात अगर आप से पूछ दिया जा सकता है कि इसके अध्यक्ष कौन है तो मोहंती साब हैं मैं इनका पूरा नाम अभी भूल रहा हूँ आप आप निचे कॉमेंट करके बताना और इसकी सुरुवात कब की गई थी LIC की तो देखे 7 सेप्टेंबर को जो है इसकी सुरुवात की गई थी 7 सेप्टेंबर 1956 में जो है टुनामेंट है ये जीता गया था किसके दोरा मैंचेस्टर सेटी के दोरा हारा कौन था यहाँ पे इंटर मिलान यहाँ पे जो है सेकेंड रनर अप टीम रही थी याद रखिये का इसे और 2022 किसने जीता था तो रियल मैडिन ने 2022 में इसे जीत लिया था ठीक है सारी बाते क्लियर होगे यहाँ से आप विनर्स की लिस्ट भी देख सकते हो I mean फोटो भी देख सकते हो भारत की पाली लॉंग रेंज रिवालबर प्रबल किसके दोरा निर्मित की गई तो देखिए प्रबल के बारे में देखने को मिलेगा चली आगे बढ़ेंगे हाल में ही चर्चा में आया Maya क्या है Maya के बारे में आप जानोगे तो यह OS है यानि कि Operating System है Open Source है इंडिया में जो है हम लोग देखो एक्चली आप Operating System जो है Android phone में जो है Android का यूज़ करते हो या फिर बहुत सारे लोग जो है iOS का यूज़ करते है iOS का कौन यूज़ करते है जो Apple वाली ठीक है और हम लोग जो है Android यूज़ करते है लेकिन OS जो है हम लोग Operating System Computer का जो है वो हम लोग Microsoft का यूज़ करते है लेकिन भारत अपना बना रहा है जिसका नाम क्या है माया है ये सभी लोग यूज़ कर पाएंगे ठीक है ये सुरक्षा के कारणों से लिया गया decision है राष्टपती द्रोपदी मुर्मू ने हाल में ही कोलकाता में विंद्यागरी यूदपोत को launch किया इसे जो है किस project के द्वारा बनाया गया तो 17A project के नाम से इसे रखा गया है याद रखे का total इसमें 7 जो है आपको यूदपोत जो है देखने को मिलेंगे कितने 7 अभी तक कितने बन गया है 6 एक और बाकी है और अलग-लग पहाड़ियों के नाम पे इसे रखा गया है विंद्यागरी परवत आपको कहा देखने को मिलेगा यह आपको करनाटका में देखने को मिलेगा यहां से आप फोटो भी देख पाओगे खेल महारन का संबंद किस राज से है तो यह आसाम से संबंदी थे आसाम के चीप मिनिस्टर का नाम क्या है निचे कमेंट करके आप लोग बताना ताकि मुझे भी पता चल सके विडियो आपने यहां तक देखा है वागे जो चीप मिनिस्टर है उनका कहना है कि हम लोग खेलों के उपर ध्यान देंगे लोगों को आर्थिक मदद भी देंगे जो बच्चे आगे बढ़ना चाहते है किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो उनको यहां पर आगे बढ़ाया जाएगा अगला सवाल देखो क्या है सो तंतरता दिवस 2023 के अफसर पर कितने पुलिस कर्मियों को जो है पुलिस पदक से समानित किया गया है 954 यह आकड़ा जो है याद रखना आपको 954 पुलिस कर्मियों को जो है यहाँ पर समानित किया गया है और यहां से आप फोटो भी देख पाओगे क्लियर हो गई बात है आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर हाल में ही राष्टपती दुरावबती मुर्मू ने ससस्त्र बलों और कैंद्रिय ससस्त्र पुलिस के कर्मियों को कुल कितने विरता पुरुसकारों से समानित किया है तो देखे इसका आंसर हो जागा चियत्तर याद रखेगा जो important सवाल है एक्जाम में बार-बार पुछा जाता है लोग doubtful में रह जाते हैं सबसे बड़ा जो पुरुसकार हो है परमवीर चकर याद रखेगा पहले नमर पे कौन है परमवीर चकर दूसरे नमर पे कौन है महावीर चकर याद रखेगा एक्जाम में यह सब पूछे जाते हैं सवाल तीसरे नमर पे कौन है यह मैं आपको जो है स्टैटिक जी के जाएगा, ठीक है, चलिए, यहां से आप फोटो भी देख सकते हो, यह जो समारो हो रहा था, इवेंट हो रहा था, उसकी फोटो आपको देखेगी, हाल में ही आर्थर C. कलार्क की पुरुसकार है, यह किसने जीता है, तो देखिए, आर्थर C. कलार्क पुरुसकार, जो है, सा यहां से आप फोटो, actually मैंने नहीं लगाया, कोई बात नहीं, आगे बढ़ेंगे, हल मैं ही चर्चा में रहा, हाइड्रोफॉनिक्स, यह क्या है, हाइड्रोफॉनिक्स क्या है, यह हाइड्रो से आपको समझे में आ रहा होगा, यह फसल की एक तखनीक है, इसमें क्या किया जा रही है, तो यह फसल की एक तखनीक है, बिना मिट्टी के जो है, आप प्लांट को ग्रो करा सकते हो, रूप, जो रूप है, रूप यानि की च्छत, वहाँ पे आप जो है, इसका उत्पादन कर सकते हो, तो यह फसल की तखनीक है, crop technology is the right answer, अगला सवाल देखो क्या है, 15 2023 को पधान मंतरी ने लाल के लिए से कौन सी योजना की घोसना की है, तो 15 अगस्त से पधान मंतरी नरेदर मोदी ने बिस्व कर्मा कौसल सम्मान की योजना की शुरुआत करी है, यानि कि जो कामगार है, छोटे कामगार, लोगों को skillful बनाने के बारे में बात क्या जाएग और इसकी सुरुआत 17 सेप्टेंबर, यानि कि विसकर्मा जो दिवस है, उस दिन से किया जाएगा, विसकर्मा पोजा जो मना जाते हैं, इसमें छोटे-छोटे जो उद्योग है, MSME को आगे लाने की बात की जा रही है, ठीक है, चलिए अगले सवाल के और हम लोग बढ़ें जो है, पार्सी कम्यूनिटी, जो कि इरान से इंडिया में जो है, माइगरेट करके आई है, तो ये लोग जो है, नवरोज, नवर्स को मनाते हैं, ये प्यार, सम्रधी का प्रतीक है, इस पर्में जो है, लोग सम्रधी, प्यार और सांती की कामना करते हैं, और किसके याद मे जो है यह मनाय जाता है तो यायत रखीगा राजा जमसेद की याद में जो है इस पर्व को जो है celebrate किया जाता है यहां से आप जो है कुछ फोटो देख सकते हो अगला सवाल देखे क्या है Metagenome जो sequencing technology है इसका उप यो अगला सवाल देखो क्या है UK Sunset के House of Lords के दोरा ससक्त महिला आइकन पुर्षकार किसे परदान किया गया है यहां से आप फोटो देख पाओगे और इसका आंसर है Myra Grover Myra Grover को जो है इससे सम्भानित किया जाएगा यह आपको याद रख लेना This is very important और जो इनके दोरा एक book भी लिखी गई है वो भी exam में साथ पूछा जा सकता है The Evolving Mindset The Evolving Mindset exam में यह भी पूछा जा सकता है Please pen paper pray Not down कर लीजिएगा अगला सवाल देखें क्या है Kendriya Aparatyakshkar और SEMA सुल्क Board CBIC का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है तो देखें संजे कुमार अगरवाल option number B इनको जो है नया CBIC का अध्यक्ष चुन लिया गया है यहाँ से आप इनकी फोटो भी देख पाऊगे अगला सवाल देखें क्या है हाल ही में पुस्तकाले महोटसब 2023 का आयोजन कहां पर किया गया है तो न्यू देली में जो है इसकी सुरुवात की गई है इसका अंसर क्या होजाएगा option number A Luna 25 का जो है संबंद किस देख से है बड़ा यह असान से सवाल है यह mission fail हो गया था actually यह mission क्या हुआ था फेल हो गया था और यह रस्या से संबंदी था actually क्या था ना यह Luna 25 जो है South Pole पर ही जा रहा था जहां हम लोगों का चंद्रियान यानि कि C3 जाने वाला था यह पहले पहुँच जाने वाला था लेकिन यह फेल हो चुका unfortunately और हम लोग number 1 बन गए अगला सवाल देखे क्या है हाल में ही राजस्थान में जो है 3 संभाग और 17 जिलों का गठन किया गया है तो अब आपको बताने जिलों की संख्या और संभाग कितने हो गए पहले कितने थे 7 अब हो गए है 10 पहले कितने जिला थे उसको छोड़ दो अभी जो है 50 जिले बन चुके है वैसे भी आप 50 में 17 गठा होगी आपको आंसर मिल जाएगा देश का पहला Autonomous Underwater Vehicle का नाम क्या है तो देखे इसका नाम रखा गया है निराक्षी इसका नाम क्या रखा गया है निराक्षी एक्शली ये है क्या वो आप समझे लो Wait a minute Sorry मेरे थोड़ा गला फस गया था अब देखे इसका आंसर क्या हो जाएगा निराक्षी is the right answer अब पूछा गया है Underwater Vehicle का नाम आपसे पूछ लिया गया है अच्छी बात है इसका सीधा सीधा आंसर हो जाएगा ये जो है रोबेटिक जो है ये क्या है सममरीन है पंडूबी है इससे हम लोग जो है यहाँ पे समुद्र वाटर में जो सीवाटर है वोँआ पे सुरक्षा का क्या ध्यान है और जो सैंटिफिक रिसर्च वागेरा है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, इसका अंसर क्या हो जाएगा, option number D अगला सवाल देखिए क्या है, देश का पहला unity mall किस राज में बनाया जाएगा तो देखिए, unity mall जो है, हर राज में एक-एक unity mall सरकार बनाने बाली है पहली बात, दूसरी बात, मदिपर्देश से इसकी सुरुवात होगी और उज्जेन के सार से कहां से सुरुवात होगी, उज्जेन के सार से, अब ये mall क्या, आम mall होगा नहीं इस mall में जो handy craft है, लोगों के द्वारा जो है, बनाये गए product को यहाँ पे बिस्तार दिया जाएगा, उनको आगे बढ़ाया जाएगा I hope की सारी बाते clear हो गई है, आगे बढ़ा लेते हैं हम लोग, और यहां से mall की photo आप देख पाओगे राष्ट यह हद करका दिवस कम मनाया जाता है, और यह answer हो जाएगा, 7 अगस्त को यह मनाया जाता है 2015 सेज की सुरुवात की गई है, और हद करका दिवस जो है, 7 अगस्त 2015 सेज की सुरुवात की गई है यहां से आप पिक्चर भी देख पाओगे अगला सवाल है FISU World University Games 2023 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं इसका आंसर हो जाएगा 26 हम लोग ने 26 पदक जीता और कौन से नमबर पे रहे थे साथ में नमबर पे किसमे FISU World University Games में नमबर बन पे कौन रहा था नमबर बन पे रहा था चाइना नमबर टू की अगर मैं बात करूँ तो जपैन यानि कि हिंदी में जपान बोलते हैं इंगलिस में जपैन बोलते हैं थर्ड नमबर पे कौन रहा था तो थर्ड नमबर पे South Korea आपको देखने को मिलेगा I hope की सारी बाते clear हो गई है अगला सवाल मनिपूर हिंसा आपको पता ही होगा मनिपूर में बहुत हिंसा जो है वहाँ पे हुआ था उसके लिए जो एक committee का गठन किया गया है उस committee को lead कौन करने वाली है तो देखिए मैंने आपको आधा अंसर बता दिया है उसका नाम है गीता मितल और गीता मितल जो की जमू एंड कास्मीर्स के high court से आती है उनको यहाँ पे अध्यक्स चुना गया है यहाँ से आप इनकी फोटो भी देख पाओगे नहरू ट्रोफी 99% बच्चे इसको गलत करेंगे मुझे पता है नहरू ट्रोफी आपने देखा और फुटबॉल आपने लगाने के लिए आगे बढ़े होंगे गलत है आपका अंसर इमांदारी से नीचे कमेंट करके बताना देखें नहरू कब आपसे पूछा जाता तो आपका अंसर फुटबॉल होता लेकिन ट्रोफी पूछा गया है तो इसका अंसर हो जाएगा और बोट रेस से और ये बोट रेस कहां होता है किरला में होता है 100 फीट की जो है यहाँ पे बोट की जो हाइट होती है जो लेंद होती है वो 100 फीट आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे जो है इसका आयोजन किया जाता यहाँ से आप फोटो भी देख सकते हो और यह जो बोट की सेफ होती है वो साप के जैसे सेफ होती है ठीक है आगे बढ़ेंगे भारत का पहला डेटा यानि जो किरसी एक्सेंज डेटा है वो फ्रेमवर्क जो है किस राज में लॉंच किया गया है यह आप से पूछ लिया गया है तो देखिए यह आपको कहा मिलेगा तेलंगाना में देखने को मिल जाएगा ठीक है क्लियर होगे बाते अगला सवाल देखिए क्या है इंडिया स्टार्टप फेस्टिबल 2023 का है आयोजन कहां पर किया गया था सीधा सीधा आंसर है जहां भी आपको देखिया स्टार्टप आपको बेंगलूरू पहुंच जाना चाहिए 200 आदिवासी दिवस कम्मन आया जाता है इसका भी सीधा सीधा आंसर है 9 अगस्त को 9 अगस्त को कौन सी गटना और होई थी नीचे कमेंट करके आप लोग को बताना है याद रखेगा यह आदिवासी समुदाय यानि कि ट्राइब के हग के बारे में जो है बात करती है जागरू करने की बात ये करती है ठीक है चलिए आगे बढ़ेंगे चर्चा में रहा रोबोट बेंडिक्यूट का सम्मंद किस खेल से सम्मंदित है ये आप से पूछा गया है तो देखे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा किस देश को ट्रेकोमा मुक्त किया गया देखिए सबसे पले आपको ट्रेकोमा के बारे में जान लेना है देखिए ये आँख से समंदित विमारी है और ये हाल में ही जो है इराग को इससे फिरीक घोसित कर दिया गया अब यहाँ पे एक भी केस इसके देखने को आपको नहीं मिलेगा यहाँ से आप इसकी फोटो भी देख पाओगे अगला सवाल देखिए क्या है अगला सवाल आप यहाँ से देख पाओगे WTO की बिसु वैपार सांखिकी समिच्छा रिपोर्ट के अनुसार यानि कि वैपारिक निर्यात यानि कि हम लोग जो है अलग देखों को एक्सपोर्ट करने के मामले में भारत का स्थान कौन सा है तो हम लोग जो है यहाँ पे 18 नमबर पे लाई करेंगे कितने नमबर पे 18 नमबर पे हम लोग पहुँच चुके हैं आई होप कि हम लोग जल्दी बहुत आगे पहुँचें चाइना से ठीक आसपास पहुँचने की हम लोगों की कोसिस रहेगी हाल में ही चर्चा में रहा अरास डॉर्स गैस फिल्ड विबाद किस से सम्मादित है पैसे का चक्कर है यह और यह पैसे का चक्कर आपको मिलेगा कहाँ पर साओधी अरविया कुवेट और इरान के बीच में यह पाकिस्तान पैसे से इसका कोई दूर दूर तक लेना देना नहीं है यहां से आप इसकी फोटो भी देख पाऊगे अचली सबी लोग जो है वो तेल का चक्कर है और तेल के उपर जो है तीनो चारों कंट्री अपना हक जमाने की कोशिस कर रही है जल जीवन सर्वेचन 2023 की फ्रेंट रणर स्रेणी में पर्थम स्थान पर कौन सा जिला रहा था यह आपसे पूछ लिया गया है इसका देखिए आंसर स्री नगर होगा स्री नगर यह देखो यह रहा उप्सन नमबर एई अचली जो जल जीवन सर्वेचन इसमें परधान मंतरी नरेद मोदी ने अगस्त के अपने जो लाल के लिए से भासन दिया था उसमें कहा था लोगों को कि जल जो है दोजार जोबिस तक हम लोग पचीस तक जो है सभी लोगों के घर में जल पहुचाने के लिए जो है कटीवद है डिवधर ट्रॉफी का खिताब किस ने जीता है तो देखिए साउथ जोन ने जीता है और साउथ जोन के जो कैptटन थे उनका नाम है मैंक अगरआल नमबर टू पे कॉन रहे थे तो इस्ट जोन के इस्ट जोन जो है नमबर तूपे रहा था यह फाइनल में हा रहा है और इसके कप्तान कौन थे सौर अपति बारी आपने इनका नाम सुनाओगा जहरकंड से यह आते हैं क्लियर हो गई बाते चलिए आगे बढ़ देते हैं और यहां से आप जो है मैंक अगरवाल कहा है मैं यह रहा यह रहा मैंक अगरवाल की फोटो आप देख पाओगे हाल ही में लोग की मान तिलक रास्टिय पुरुषकार 2023 दिया गए दखिए यह जो लोग की मान इक गंगाधर तिलक है उन्हीं के बारे में है यह और यह पुरुषकार जो है किसे दिया जाता है जो की देश क को तरकी के मार्क पले जाए उन्हीं पुरुषकार दिया जाता है भारत के पुर प्रधानमंत्रियों के अगर मैं बात करूँ अठल वियारी वास पै मनमोहन सिंग इंद्रागांधी को यह पुरूषकार मिल चुका है हाल में ही नरेंद्र मोधी को यह पुरुषकार दिया गया है, क्लियर हो गई बातें, एक अगस्त को ये दिया जाता है, हाल में ही किस राज के मनकुराड आम को GI का टैग दिया गया है, ये देखिए, आम आपको कहा मिलेगा, गोवा में आपको मिल जाएगा, सीधी-सीधी बात है, याद रख लेना है, फोटो भी देख लो, किस द देख पाओगे, टाटा इस्टील के नए MD और CEO किसे निउक्त किया गया है, तो देखिए, ये जो TV नरेंदरण है, इनको यहाँ पे निउक्त किया गया है, टाटा इस्टील का पूराना नाम, जो है, वो क्या हुआ करता था, टिसको हुआ करता था, ये भी आपको याद यहां से आप इसकी फोटो भी देख पाओगे अगला सवाल है इन में से किस राज में मचेल माता का वार्षिक तिर्थ यात्रा का आयोजन किया जाता है तो देखिए जमू एंड कास्मीर में किया जाता है मचेल माता जो है आपको पता होगा कि वैस्ट डेवी मंदिर है उसके जो है यह सबसे बड़ा सेकेंड नंबर पे पहाड़ी यात्रा है लोग यहाँ पे पहाड में यात्रा करते हैं याद रखना है आपको इस बात को यह कहा मिलेगा जमू एंड कास्मीर के किस्तवार जिले में आपको देखने को मिल जाएगा क्लियर हो गई बात है और 50,000 ति मैंने complete अगस्त का current affairs आप लोगों के लिए करा दिया है आगे और भी current affairs है चैनल पे जाकर उसे जरूर चेक आउट कर ले और एक मरातन वाली वीडियो होगी जिसमें 6 महिने के current affairs को एक साथ किया गया है वीडियो को अगर आपने यहां तक देख लिया है नीचे comment करके जहन जरूर लखिएगा वीडियो को like किजिए, share किजिए किसी educational group में जहां पर आप पढ़ाई कर रहे हैं वहां पर इस वीडियो को पहुचा सकते हो वीडियो को यहां तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत सुक्रिया have a good day